हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने Dainik study point YouTube channel में। और देखिए आज एक बार फिर आपके लिए एक वीडियो लेकर आए हैं और इस वीडियो में ना हरियाणा के प्रमुख शीर्ष अधिकारी इससे संबंधित सभी क्वेश्चन रहेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप hssc के किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हरियाणा के प्रमुख शीर्ष अधिकारी इस वीडियो को ज़रूर देखना, क्योंकि यहाँ से ना एक प्रश्न पक्का आएगा और ये ना अपडेटेड डाटा है। तो देखिए अपना एक प्रश्न पक्का कर लेना और ये वीडियो को लास्ट क्वेश्चन तक देखना और इसे लाइक करना, शेयर भी कर देना। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन के बटन को भी दबा लेना, ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप ही के पास आए। तो देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में भी आपके लिए टेस्ट रहेगा, तो आप अपना टेस्ट लगाना और देखना कि आप इनमें से कितने सही कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से राज्य का प्रमुख कौन होता है? तो देखिए निम्नलिखित में से राज्य का प्रमुख होता है, ये होता है मुख्यमंत्री और इसमें ऑप्शन बी सही है। ठीक है, और देखिए वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं ये हैं श्री मनोहर लाल खट्टर, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से राज्य की मुख्य सचिव कौन है? तो देखिए निम्नलिखित में से राज्य की मुख्य सचिव, तो ये सचिव है केसनी आनंद अरोड़ा और इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा राज्य महिला आयोग की अध्यक्ष कौन है? तो देखिए हरियाणा राज्य महिला आयोग की अध्यक्ष, तो ये अध्यक्ष है प्रतिभा सुमन और इसमें ऑप्शन बी सही है। ठीक है, और देखिए जो हरियाणा राज्य महिला आयोग है इसका मुख्यालय है ये है पंचकुला में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, और इसकी स्थापना हुई 1999 में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और इसकी अध्यक्ष है प्रतिभा सुमन। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा राज्य महिला आयोग की उपाध्यक्ष कौन है? तो देखिए हरियाणा राज्य महिला आयोग इसकी उपाध्यक्ष है ये है प्रीति भारद्वाज और इसमें ऑप्शन डी सही है। ठीक है, देखिए अध्यक्ष पूछा जाए तो प्रतिभा सुमन है और उपाध्यक्ष पूछा जाए तो प्रीति भारद्वाज है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, क्योंकि इनके नाम ना दोनों प्रीति प्रीति से ही स्टार्ट होते हैं, तो देखिए आपको कंफ्यूज नहीं होना, आपको ध्यान रखना है कि अध्यक्ष है ये है प्रतिभा सुमन और उपाध्यक्ष है ये है प्रीति भारद्वाज। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष कौन है? तो देखिए वर्तमान में हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष, तो ये अध्यक्ष है ज्ञानचंद गुप्ता और इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है?
तो देखिए, पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, ये न्यायाधीश हैं रविशंकर झा और इसमें ऑप्शन डी सही है। ठीक है, और अगर ये पूछा जाए कि आज़ादी के समय पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन थे, तो ये थे रामलाल, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और वर्तमान में है ये है रविशंकर झा। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के गठन के समय पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो देखिए, हरियाणा के गठन के समय पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, तो ये है मेहर सिंह और इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में हरियाणा विधानसभा में विपक्ष के नेता कौन है? तो देखिए, वर्तमान में हरियाणा में विधानसभा में विपक्ष के नेता ये है चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा और इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में HSSC के अध्यक्ष कौन है? तो देखिए, वर्तमान में HSSC के अध्यक्ष, ये अध्यक्ष हैं भारत भूषण भारती और इसमें ऑप्शन सी सही है। ठीक है, और देखिए HSSC की सचिव पूछा जाए कि सचिव कौन है, तो ये है ईसा कंबोज, ये भी आपको ध्यान रखना है। ईसा कंबोज HSSC की सचिव हैं और HSSC के अध्यक्ष हैं ये है भारत भूषण भारती। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में हरियाणा के डीजीपी कौन है? तो देखिए, हरियाणा के डीजीपी ये है मनोज कुमार और इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा किसान आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो देखिए, हरियाणा किसान आयोग के अध्यक्ष, तो ये अध्यक्ष हैं रमेश यादव और इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में मुख्य निर्वाचन अधिकारी कौन है? तो देखिए, वर्तमान में मुख्य निर्वाचन अधिकारी, तो ये अधिकारी हैं अनुराग अग्रवाल और इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में हरियाणा विधानसभा के उपाध्यक्ष कौन है? तो देखिए, वर्तमान में हरियाणा विधानसभा के उपाध्यक्ष कौन है ये देखना है, तो ये है रणबीर सिंह गंगवा और इसमें ऑप्शन ए सही है। ठीक है, और देखिए इनका संबंध है हिसार से, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। हिसार में नलवा एक जगह है, वहाँ से इनका चुनाव क्षेत्र रहा है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में मुख्य सूचना अधिकारी कौन है? तो देखिए, वर्तमान में मुख्य सूचना अधिकारी, तो ये अधिकारी हैं सुधीर भार्गव और इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में विधानसभा सचिव कौन है?
तो देखिए वर्तमान में विधानसभा सचिव, तो ये सचिव हैं आर के नांदल और इसमें ऑप्शन डी सही है। ठीक है, और देखिए इसका संबंध है रोहतक से, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। रोहतक में बोहर एक गांव है, वहां से इसका संबंध है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के पहले लोकायुक्त कौन है? तो देखिए हरियाणा के पहले लोकायुक्त तो ये है प्रीतम पाल सिंह और इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के वर्तमान में लोकायुक्त कौन है? तो देखिए वर्तमान में लोकायुक्त हैं ये है नवल किशोर अग्रवाल और इसमें ऑप्शन डी सही है। ठीक है, देखिए आपको ध्यान रखना है, प्रथम लोकायुक्त पूछे जाएं तो ये है प्रीतम पाल सिंह और वर्तमान में लोकायुक्त पूछे जाए तो ये है नवल किशोर अग्रवाल, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, राज्य की कार्यपालिका का प्रमुख कौन होता है? तो देखिए राज्य की कार्यपालिका का प्रमुख तो ये होता है राज्यपाल और इसमें ऑप्शन ए सही है। ठीक है, और देखिए वर्तमान में राज्यपाल कौन है? तो ये है श्री सत्यदेव नारायण आर्य, ये वर्तमान में राज्यपाल हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, और देखिए अगर प्रथम राज्यपाल पूछा जाए तो वे है धर्मवीर, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, राज्यपाल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो देखिए राज्यपाल की नियुक्ति ये की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा और इसमें ऑप्शन ए सही है। ठीक है, और देखिए राज्यपाल का कार्यकाल पाँच वर्ष के लिए होता है और राज्यपाल बनने के लिए जो एज होती है ये होती है थर्टी फाइव ईयर, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के वर्तमान में महाधिवक्ता कौन है? तो देखिए हरियाणा के वर्तमान में महाधिवक्ता कौन है ये देखना है। तो ये महाधिवक्ता है बलदेव राज महाजन और इसमें ऑप्शन बी सही है। ठीक है, और देखिए अगर ये पूछा जाए कि पहले महाधिवक्ता कौन थे तो ये थे आनंद स्वरूप, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में हैफेड के अध्यक्ष कौन है? तो देखिए वर्तमान में हैफेड के अध्यक्ष, तो ये अध्यक्ष हैं अरविंद कल्याण और इसमें ऑप्शन सी सही है। ठीक है, और देखिए हैफेड की स्थापना कब हुई? ये हुई उन्नीस सौ छियासठ में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में हरियाणा आवास बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? तो देखिए वर्तमान में हरियाणा आवास बोर्ड के अध्यक्ष, तो ये अध्यक्ष हैं जवाहर यादव और इसमें ऑप्शन डी सही है। ठीक है, और देखिए हरियाणा आवास बोर्ड की स्थापना हुई, ये हुई उन्नीस सौ इकहत्तर में या फिर उन्नीस सौ बहत्तर, कहीं कहीं पर ये दोनों ही लिखे हुए हैं, तो आपको ध्यान रखना है। अगर ऑप्शन में उन्नीस सौ इकहत्तर रहता है तो इकहत्तर टच करना है। ठीक है, और फिर या फिर उन्नीस सौ बहत्तर रहता है तो फिर आपको उन्नीस सौ बहत्तर ठीक करना है। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में खादी ग्रामोद्योग बोर्ड की अध्यक्ष कौन है?
तो देखिए वर्तमान में खादी ग्रामोद्योग बोर्ड की अध्यक्ष हैं, ये है गार्गी कक्कड़ और इसमें ऑप्शन ए सही है। ठीक है, और देखिए इसकी स्थापना हुई, ये हुई उन्नीस सौ उनहत्तर में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के वर्तमान में शिक्षा मंत्री कौन है? तो देखिए हरियाणा के वर्तमान में शिक्षा मंत्री तो ये है कंवरपाल और इसमें ऑप्शन डी सही है। ठीक है, और देखिए संतोष यादव है, ये है पहली महिला जो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली थी, ये रेवाड़ी से इसका संबंध है और रेवाड़ी में भी जोनियावास एक गांव है, वहां से इसका संबंध रहा है। और ममता खर्ब, इसको गोल्डन गर्ल कहा जाता है और ये रोहतक की रहने वाली हैं और ये, ये पूर्व हॉकी टीम की कप्तान भी रह चुकी हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में महिला एवं बाल विकास मंत्रालय किसके पास है? तो देखिए वर्तमान में महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, ये मंत्रालय है कमलेश ढांडा के पास और इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा का क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा विधानसभा क्षेत्र कौन सा है? तो देखिए ये क्वेश्चन मैंने पहले भी करवाया हुआ है और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। ओके, देखिए ऑप्शन ए है लोहारू, बी है बलरामगढ़, सी है पानीपत, डी है हिसार। तो इसमें से कौन सा सही है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। और दूसरा क्वेश्चन है वह है, हरियाणा का सबसे कम विधानसभा क्षेत्र वाला जिला कौन सा है? तो देखिए ऑप्शन ए है पंचकुला, बी है फरीदाबाद, सी है पानीपत, डी है हिसार। तो ये क्वेश्चन भी पहले करवाया हुआ है और इस क्वेश्चन का आंसर भी आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। ठीक है, और देखिए फ्रेंड्स इन दोनों क्वेश्चन के आंसर आपको एक ही कमेंट में करने हैं और आपका स्कोर कितना हुआ ये भी टाइप कर देना। तो देखिए ये थी आज की हमारी वीडियो। ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, शेयर भी कर देना और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन के बटन को भी दबा लेना ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप ही के पास आए। Thank you.